Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा प्यार और हस्तरेखा। आप लोग अपने हस्तरेखा द्वारा कैसे पता लगा सकते हैं कि आप लोगों को आपका प्यार मिलेगा या नहीं मिलेगा। आजकल लोग अपने करियर के साथ विवाह को लेकर बहुत ज़्यादा उत्साहित रहते हैं, बल्कि ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं जो कि प्रेम विवाह करने के इच्छुक होते हैं और वह अपने प्यार के लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। तो आइए जानते हैं कि आप अपने हाथों में ऐसी कौन सी रेखा देखकर जान सकते हैं कि आप लोगों को आपका प्यार मिलेगा या नहीं मिलेगा। हमारी हथेली में थोड़े-थोड़े समय में कई रेखाएं बदलती रहती हैं, जबकि कुछ खास रेखाएं ऐसी होती हैं जिनमें अधिक बड़े बदलाव नहीं होते। इन महत्वपूर्ण रेखाओं में जीवन रेखा, भाग्य रेखा, हृदय रेखा होती हैं। साथ ही साथ विवाह रेखा और संतान रेखाएं भी शामिल हैं। हस्तरेखा jyotish के अनुसार विवाह रेखा से किसी भी व्यक्ति के विवाह और प्रेम प्रसंग पर विचार किया जा सकता है। विवाह रेखा सबसे छोटी उंगली यानी कि लिटिल फिंगर के नीचे वाले भाग पर एक आड़ी स्थिति में होती है। छोटी उंगली के नीचे वाले भाग को बुध पर्वत कहा जाता है। विवाह रेखा एक या एक से अधिक भी हो सकती है। हथेली में एक से अधिक विवाह रेखाएं प्रेम प्रसंग की संख्या की ओर इशारा करती हैं। साथ ही यह रेखा यह भी बताती है कि आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। यदि विवाह रेखा नीचे की ओर बहुत अधिक झुकी हुई हो तो वैवाहिक जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। यदि किसी व्यक्ति के दोनों हाथों में विवाह रेखा के आरंभ में दो शाखाएं हों और उस व्यक्ति की शादी टूटने का भी भय रहता है। यदि किसी स्त्री के हाथ में विवाह रेखा के आरंभ में द्वीप का चिन्ह हो तो उसका विवाह किसी धोखेबाज से होने की संभावनाएं होती हैं। साथ ही यह निशान जीवन साथी के खराब स्वास्थ्य की ओर भी इशारा करता है। यदि किसी व्यक्ति के हाथ में विवाह रेखा बहुत अधिक नीचे की ओर झुकी दिखाई देती है और वह हृदय रेखा को काटते हुए नीचे चले जाए तो यह शुभ लक्षण नहीं माना जाता। ऐसी रेखा वाले व्यक्ति का जीवन साथी उसकी मौजूदगी में ही गुजर जाता है। यदि किसी व्यक्ति की हथेली में विवाह रेखा लंबी और सूर्य पर्वत तक जाने वाली है तो यह संपन्न और समृद्ध जीवन साथी का प्रतीक माना गया है। यदि बुध पर्वत से आई हुई कोई रेखा विवाह रेखा को काट दे तो व्यक्ति का वैवाहिक जीवन परेशानियों से भरा होता है।
यदि दाएं हाथ में दो विवाह रेखा है और बाएं हाथ में एक विवाह रेखा हो तो ऐसे लोगों की पत्नी अपने पति का अधिक ध्यान रखने वाली नहीं होती है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।